क्योंकि आज तक आज तक जितनी गलतियां, जितने पाप, जितनी विपरीतता पूर्व पूर्व समय में, पूर्व काल में, पूर्व पर्यायों में हमने की है, उसके निमित्त से जो पूर्व कर्म का आश्रव बंध मैंने प्राप्त किया, उस आश्रव बंध के निमित्त से भीतर कर्म रूपी पर्वत खड़ा हुआ है, जो मुझे अपने आप तक पहुंचाने नहीं दे रहा है। ऐसे विकट कर्म रूपी पर्वत को नष्ट करने के लिए अगर कोई वज्र के समान है तो उसका नाम तप है। तप रूपी संघर्ष है और तप रूपी चैलेंज है, तप रूपी चुनौती है। बहुत बड़ी चुनौती, बहुत बड़ी चुनौती है, बाहर की नहीं, अपने आप में बहुत बड़ी चुनौती है तपस्या। हर किसी के बस की बात नहीं है, हर किसी के बस की बात नहीं है तपस्या को धारण कर लेना। माँ एकाध उपवास, एकाध व्रत, रोहिणी आदि आदि कर लेना, ये बहुत सामान्य है। यहाँ जीवन भर के तप की बात कह रहे हैं। ठीक है, ठीक है, जीवन भर नहीं कर पा रहे हैं, उतना जितना कर रहे उतना ही सही, पर यहाँ तप अधिकार में कह रहे हैं कि पापों को पूर्व कर्म में, पूर्व जन्म में जो कर्म रूपी पर्वत तुमने अपने भीतर बांध के रखा है, कर्मों का आश्रय बंध कर लिया है, उसके लिए अगर उसको नष्ट करने के लिए वज्र के समान अगर कोई है, कुछ है, तो ये तप है, तो ये तप है, तो ये तप है। इतना ही नहीं, इतना ही नहीं, यत काम दावानल ज्वाला जाल जलम, जो काम रूपी अग्नि की ज्वाला को शमन करने के लिए जल के समान है। अग्नि रूपी ज्वाला को कौन सी अग्नि? काम रूपी अग्नि। संघर्ष हमें इन पापों से, इन विषय कषायों से ही करना है, बाहर के व्यक्तियों के साथ नहीं। सदियां बीत गई मुकेश जी, बाहर के व्यक्तियों के साथ, देवशास्त्र गुरु के साथ संघर्ष करते करते हमें अपने पापों से, अपने कर्मों से, अपने काम विषय वासनाओं से संघर्ष करना था, और उस संघर्ष का नाम ही तपस्या है। उस संघर्ष का नाम ही तपस्या है। एक सामने चुनौती लेकर काम करना, कैसी काम वासना मुझे सताता है, सताती है देखता हूँ, कैसे भूख मुझे सता पाती है मैं देखता हूँ, नहीं सता सकती, ये निर्णय कर लेना यही तो तपस्या है। क्रिया में ला लेना यही तो तपस्या है।
यही तपस्या, यही तपस्या है। वह काम रूपी ज्वाला को भी ठंडे करने के लिए साधन है जल के समान। ये तपस्या हर किसी के बस की बात नहीं है, इन चुनौतियों का सामना कर लेना। विरला ही विरला ही विरला ही जीव होता है जो हर कार्य की चुनौतियों को स्वीकार करता है। जैसे बाहर की चुनौतियों को प्राप्त करते हुए बाहर का जीवन अच्छा होता है, ऐसे ही आध्यात्मिक पारमार्थिक भीतर की चुनौतियों से मेरे भीतर का जीवन भी अच्छा होता है। क्योंकि दोनों प्रकार के जीवन को ठीक किए बिना हम जन्म जरा मृत्यु से, जन्म जीवन से मरण से दूर हो नहीं सकते, हो नहीं सकते। हमें अंतरंग जीवन को भी और बहिरंग जीवन को भी चुनौतियों के साथ उसे पार करने की, उसे स्वीकार करते हुए संघर्ष करने की आवश्यकता है। आज तक माँ दूसरों से कितना संघर्ष किया, दूसरों से कितनी लड़ाई की, पर अपने पापों से, अपने कर्मों से, अपने कसायों से, अपने विषय वासनाओं से शायद नहीं कर पाए, शायद नहीं कर पा रहे। इसलिए कह रहे हैं यत उग्र कर्ण, यत उग्र कर्ण ग्रामा ही मंत्राक्षरम, जो प्रचंड इंद्रियों के समूह रूपी सर्व को, सर्प को, उग्र से उग्र, उग्र से उग्र सर्प भी सामने क्यों ना आ जाए, एक मांत्रिक मात्र कुछ मंत्र पढ़ के उड़द आदि उस पर फेंक देता है, वह सर्प भी जो डसने के लिए दौड़ रहा था वो भी शांत टोकने में जाकर बैठ जाता है। देखा आप लोगों ने? नहीं देखा हो तो देख लेना कभी। मात्र मंत्र उसे उस पर फेंक दिया जाता है, वह जहरीला से जहरीला दूसरों को डसने के लिए दौड़ने वाला वो नाग भी एक मिनट में वही कुंडली मारकर चुपचाप हो जाता है। ऐसे ही ऐसे ही जो इंद्रियाँ तुम्हारे साथ लड़ रही है, जो इंद्रियाँ इस इंद्र के साथ लड़ रही है, स्वयं की सेवा ही, स्वयं के सेवक ही स्वयं के मालिक के साथ लड़ रहे हैं। यही तो ये इंद्रियाँ सेवक ही तो थी, पर ये इंद्रिया ही मालिक जो आत्मा था उसके साथ ही लड़ती है। नहीं मुझे तो भूख लगी है, रात में भी मिल जाए, हमें तो खाना ही है, हमें तो भूख लगी है, मर जाऊँगा। ये लड़ाई तो है, ये युद्ध ही तो है, इसके साथ करो ना संघर्ष, इनके साथ जीतने का प्रयास करो ना, इंद्रियों को जीतने का प्रयास करो ना। जो तप को धारण करता है, जो तप को धारण करता है, वह अपने आप इस प्रचंड इंद्रियों रूपी सर्प को, दर्प को मिटाने के लिए एक मंत्र के समान साबित होता है। एक मंत्र के भांति वह साबित हो जाता है। मंत्र फेंकते ही सर्प शांत हो जाता है। ऐसी तपस्या प्रारंभ कर लो, इंद्रियाँ अपने आप शांत हो जाती है।
कहना नहीं पड़ता काम वासनाओं को कंट्रोल करो, कहना ही नहीं पड़ता तपस्या कर लो। क्यों अष्टमी चतुर्दशी हमारे आगम ग्रंथों में वह प्रोषोद उपवास कहा है? क्यों प्रोषोद उपवास की कल्पना परिकल्पना की है? मात्र और मात्र अपनी इंद्रियों को जीतने के लिए ही, क्योंकि अष्टमी चतुर्दशी के दिनों में ही अधिकांश विपरीतताएं घटित होते हुए देखी जाती है। जितनी विपरीत मानसिकता, विपरीत कार्य भी होते हैं, इन्हीं दिनों में होते हैं। इनसे बचने के लिए ही वह प्रोषोद उपवास रूपी तप कहा गया है। इंद्रियों के लिए मंत्र हो गया, नाचने वाले उस इंद्रियों के लिए, नचाने वाले उस इंद्रियों के लिए मंत्र के भांति वह शांत करने के लिए तपस्या निमित्त भूत होती है। यत प्रत्यूहतमा समूह दिवसम, जो विघ्न रूपी अंधकार के समूह को नष्ट करने के लिए दिन के समान है। जैसे दिन अंधकार को नष्ट करता है, ऐसी ही तपस्या घर में, परिवार में, समाज में, देश में, अपने आप में जितने भी विघ्न हैं उन सभी विघ्नों को नष्ट करने के लिए कारणभूत है। कहना नहीं पड़ता अंधकार को चली जा, दिन आ रहा है, सूर्य उदित हो रहा है, वह जाता ही जाता है। बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही किसी प्रकार से, किसी प्रकार से तपस्या करने वाले को अपने जीवन के विघ्नों को दूर करने की आवश्यकता पड़ती ही नहीं है, पड़ती ही नहीं है। जितनी शक्ति है, जितनी शक्ति है युवाओं, उन शक्ति के अनुसार तप धारण करो। जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है तन में बहुत बड़ा तप करने से ही हम तपस्वी कहलाए। ठीक है, पूर्ण कर्मों की क्षपणा तभी होगी, पर एक देश करते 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 क्या हम वहां तक पहुंचने का प्रयास भी नहीं कर सकते? कर सकते हैं। एक छोटा सा नियम, एक छोटा सी तपस्या भी हमारे जीवन को बदलने के लिए कार्यकारी कारण हो सकती हो सकती है। इतना ही नहीं, इतना ही नहीं, यत लक्ष्मी यत लब्धि लक्ष्मी लता मूलम तत्, जो लब्धि रूपी नौ लब्धि रूपी जो लक्ष्मी है, नौ लब्धि, नौ लब्धि चौदह रत्न आदि लक्ष्मी रूपी को भी, लक्ष्मी रूपी उस बेल का अगर कोई मूल है, उसका कोई जड़ है तो तप है। देख लेना आगम खोलकर, जितने जितने ये महान चक्रवर्ती और महापुरुष हुए ना, कहीं ना कहीं तपस्या तो उन्होंने बराबर की थी, बराबर की थी एक जैन साहब, पर तपस्या करते करते कहीं ना कहीं निदान किया था, तो दूसरी जगह जाने की जगह, कहीं और जाने की जगह इसी संसार में महान विभूतियों को प्राप्त करने वाला महापुरुष बना। देख लेना, चक्रवर्ती नारायण बलभद्र आदि आदि जो इतने उत्कृष्ट पद है, बिना तपस्या के नहीं मिले।
संसार की भोग भी, संसार की निधि भी मात्र और मात्र इन तपस्या के द्वारा ही मिलती है। तपस्या से ही प्राप्त होती है, अन्य किसी से, अन्य किसी से वह प्राप्त होती ही नहीं है, होती ही नहीं। इसलिए कह रहे हैं वह मूल है, लक्ष्मी लता का मूल ये तपस्वी, तपस्या है। तद्विविधम तपा वितस्पृहासन यथा विधि कुर्वेत। इसलिए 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 ये दो प्रकार का तप निस्पृह होकर विधि पूर्वक करना चाहिए। निस्पृह होकर, किसी आकांक्षा किसी इच्छा के साथ नहीं करना चाहिए। जितना निस्पृह होकर आप तप करोगे उतना उतना विशेष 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 आपको पुण्य का आश्रय भी होता रहेगा। क्यों? क्योंकि यस्मात् विघ्न परंपरा विघटते। बयासी नंबर के श्लोक में कह रहे हैं कि तप के प्रभाव से विघ्नों की संतति, विघ्नों की परंपरा भी अपने आप नष्ट हो जाती है। सुरादास्यम कुर्वते, वह देव भी दास बनकर सेवा करता है। जो रिद्धिधारी देव है, वे रिद्धिधारी देव है, अनिमा महिमा लघिमा आदि रिद्धियों से युक्त जो देव है ना, वे चतुर्निकाय के देव भी उन तपस्वियों की सेवा करते हुए देखने में आते हैं। क्या आप लोगों ने नहीं अनुभव किया, नहीं देखा? आप लोगों ने देखा नहीं देखा हो, पर हमने तो देखा, हमने तो देखा तपस्वी की सेवा करने के लिए दास के समान वे स्वर्गों के देव भी आ जाते हैं। वह जंगल में भटक भी जाए तो सामने रास्ता दिखाने के लिए खड़े हो जाते हैं। देव तक स्वर्गों से सेवा करने के लिए, सेवा करने के लिए दास बनकर पहुंच जाते हैं। कामा शाम्यंती, काम विकार की शांति हो जाती। इंद्रिय गणा दाम्यंती, इंद्रिय वशीभूत हो जाते हैं। कल्याणम उत्पत्ति, कल्याण उत्पन्न हो जाता है। महर्धत उन्मीलंती, अनेकों रिद्धियों को प्रकट किया जा सकता है तपस्या के माध्यम से। जितनी जितनी दिगंबर मुनियों को रिद्धियां प्रकट होती है वो किसके माध्यम से हुई? किसके माध्यम से हुई? तप के माध्यम से ही हुई। तप के ही माध्यम से, तप के ही माध्यम से ये सब रिद्धियां प्रकट हुई है। सब रिद्धियां तप के माध्यम से ही प्रकट हुई है। और मात्र मुनिराजों को नहीं, स्वर्गों के देवों को भी क्यों इतनी रिद्धियां मिली? भले ही उनकी देव पर्याय में उनके पास कोई तपस्या नहीं है, कोई व्रत नियम नहीं है, पर पिछली पर्याय में, मनुष्य पर्याय में जितना विशेष तपस्या को प्राप्त करता है, उतनी विशेष विशेष रिद्धि भी उसे प्रकट होती है उन देवों की पर्याय में भी।
महर्धया उन्मिनति, महान रिद्धियों को धारक हो जाते हैं। यच्च कर्मणाम ध्वंसम, कर्मों का नाश करते हैं। त्रिविधम शिवम च स्वाधीनम भवति, स्वर्ग और मोक्ष उनके अधीन हो जाता है जो तपस्या करते हैं। बिना तपस्या के, बिना चैलेंज के, बिना संघर्ष के कभी भी मोक्ष नहीं है। मोक्ष नहीं है, मोक्ष मार्ग नहीं है तो मोक्ष कहाँ से है? नहीं है, नहीं है। मैं पुनः कह दूं, जब एक राजनेता अभिनेता बनने के लिए इतना संघर्ष, इतने चैलेंज एक्सेप्ट करने पड़ते हैं, फिर मोक्ष मार्ग के नेता बनने के लिए कितने चैलेंज और कितनी तपस्या एक्सेप्ट करनी पड़ेगी, सोचो। नेता तो सभी है, मोक्ष मार्ग के नेता बनने के लिए भी संघर्ष, स्ट्रगल, मेहनत और चैलेंजेस एक्सेप्ट करने होंगे। हम सोचे कि सब काम ठीक हो जाएगा निर्मल जी, फिर ठीक हो जाएगा, फिर मैं ठीक हो जाऊं। संसार कभी आज तक ठीक हुआ ही नहीं है। हमें अपने आप को ठीक करना है, हमें उन चैलेंजेस को एक्सेप्ट करते हुए आगे बढ़ना है, तो हम तपस्या कर सकते हैं। तत्तपा किम न श्लाघ्यत, वह तप क्या नहीं देता, तप की क्या नहीं प्रशंसा की जाए। जितनी प्रशंसा की जाए उतनी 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 ही तप की प्रशंसा कम पड़ जाएगी। महान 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 ये तप है जो, जो एक इंसान को भगवान बना दे, एक हैवान को इंसान भी बना दे, बना देगी। पर वैसी श्रद्धा, वैसा समर्पण सबके प्रति हमारा होना भी चाहिए।
तप का दूसरा नाम धैर्य है क्या?
समस्या तो यही है, समस्या तो सतीश जी यही है, जीव धैर्य को छोड़कर, समर्पण को छोड़कर संघर्ष करना चाहता है, इसीलिए कहीं न कहीं, कहीं न कहीं जीवन में वो फेल हो जाता है। बिना, बिना धैर्य के समर्पण नहीं होता और बिना धैर्य के संघर्ष भी नहीं होता। हमें समर्पण सच्चे देवशास्त्र गुरु से करना था और संघर्ष अपने पापों से, अपनी विपरीतताओं से, अपनी काम वासनाओं से, अपनी विषय कषायों से करना था। हमने बिल्कुल उल्टा काम किया। जहाँ समर्पण चाहिए था वहाँ तो संघर्ष करने खड़े हो गए, और जहाँ संघर्ष चाहिए था वहाँ विषय भोगों में हम समर्पित हो गए, उन पे समर्पण कर दिया।
विधि पूर्वक करना चाहिए, और वो भी मात्र विधि पूर्वक नहीं, निष्पृह होकर। कोई आकांक्षा, कोई इच्छा, कोई अभिलाषा कुछ भी नहीं होना चाहिए। अगर है तो वह तप तप नहीं है, सम्यक तप नहीं है। तप तो है पर सम्यक तप नहीं है, क्योंकि बाल तप भी होता है, सम्यक तप भी होता है, उत्कृष्ट तप भी, भोग तप, भोग तप भी होता है। समझेंगे तप के भेद भी, पर समय हो गया है, क्या करूं? घड़ी किसी के लिए, घड़ी किसी के लिए नहीं रुकती, घड़ी किसी के लिए नहीं रुकती। तीसरा दिन ए के जैन साहब इंद्रप्रस्थ का तीसरा दिन भी चला गया। सोच लेना कब कहाँ क्या होगा, कब हमें कौन छोड़ के कब चला जाए, कोई भरोसा नहीं। इसलिए जो मिला है उसे संघर्ष के साथ, चैलेंजों के साथ एक्सेप्ट करते हुए आगे बढ़ने की आवश्यकता है। लोगों का काम है कहना, वो तो कहते ही रहेंगे। निर्णय हमें करना है, क्योंकि हमारा जीवन है, हमारा आयतन है, हमारी समाज है। पक्का मानना, पक्का मानना जय कुमार जी, उंगली उठाने वाले वे ही लोग होते हैं मुकेश जी जिनको कुछ नहीं करना होता। जिनको करना होता है वे कभी उंगली नहीं उठाते। उंगली उठाने वाले हैं मतलब उनको करना कुछ नहीं है। हमें संघर्षों को प्राप्त करते हुए जीवन के उन अनमोल क्षणों को अपने धर्म, अपने धर्म आयतनों की रक्षा करने का निर्णय करना ही होगा। हम बाहर में अगर संघर्ष करके आयतनों की और धर्म की रक्षा नहीं कर पा रहे हैं, हम अपनी स्वयं की रक्षा क्या खाक कर पाएंगे। अपने धर्म की और हमारे धर्म आयतनों की रक्षा करने के लिए कहीं ना कहीं विचार करना होगा। समय हो गया है, मतलब भाग लेने का। भाग लो, हम तो वही कहेंगे भैया भाग लो या फिर भाग लो। निर्णय आपको करना है, जीवन आपका है। अविनाश जी, भाग लो या फिर भाग लो। समय हो गया है भाग लेने का अपने जीवन में, अपने तपस्या में, अपने जीवन के संघर्ष और चैलेंज में, तो ही काम होगा, नहीं तो भागते भागते चतुर्गति का भ्रमण हो गया। अब भाग लेना है, ना कि भाग लेना है। करेंगे पुनः समय पर समय की चर्चा, क्योंकि समय पे किया गया काम समय को दिलाता है। बोली भगवान महावीर स्वामी।